वंदे गौ मातरम गौ भक्तों, मैं आपको आज एक बहुत ही सच्ची घटना बता रहा हूँ। कुछ दिन पहले मैं सांचौर से भीनमाल कहीं गौ भक्तों के वहाँ मिलने गया। फिर गोपाल कृष्ण गौशाला धन्वंतरी विभाग के दर्शन करने के लिए भीनमाल गए। वहाँ सेवा देखी, बहुत अच्छी लगी, लेकिन वहाँ की जनसंख्या गौ माता की दो हज़ार, ढाई हज़ार, पच्चीस सौ के करीबन गौ माता की जनसंख्या, सब बीमार पीड़ित गौ माता जो एक्सीडेंट वाली चार तहसीलों से तीन एंबुलेंस के माध्यम से बीमार गौ माता को लाकर इलाज किया जाता है। जब दवाई के बारे में जानकारी लिया, कुछ मेरे हिसाब से मैंने दवाई के बारे में कहा ऐसे ऐसे दवाई रखो दर्द के लिए, थोड़ी महंगी दवाइयों की बात किया तो डॉक्टर साहब ने आंखों से आंसू निकाल दिया। मैंने हकीकत जानने की बात किया तो बोला साहब मेडिकल के बिल बहुत बाकी हो गए हैं और दवाई समय पर मिलती नहीं है। कई बार तो गौ माता के लिए दवाई पूरे दिन नहीं आती है, फिर इधर उधर करके लाते हैं। और जब एक्सीडेंट बीमार गौ माता के लिए अगर एक एक दिन दवाई की कमी रहती है तो कैसे चलाएंगे। उसके बाद पौष्टिक आहार देने की बात आई तो वहाँ जा कर के देखे तो मात्र पंद्रह बीस कट्टे पड़े थे। प्रतिदिन पाँच दस कट्टे जाते हैं पौष्टिक आहार के। जब इन कमज़ोर गौ माता को पौष्टिक आहार के बारे में वहाँ के संचालक से बात किया तो सुनाते सुनाते दर्द गला भराया, बोला चालीस लाख रुपए कर्ज है, दुकान वाले देने के लिए तैयार नहीं है। जब तक एक एक्सीडेंट गौ माता का फ़ोन आ गया, एम्बुलेंस को रवाना किया और डीजल खूट गया, डीजल नहीं था। पेट्रोल पंप वाले के लिए फ़ोन किया व्यवस्थापक ने, तो पेट्रोल पंप वाले ने बोला पहले आगे का बिल देना, बाद में डीजल भरवाऊंगा। जब एक्सीडेंट गौ माता एक दर्द पीड़ित गौ माता को लेने के लिए जा रहे हो और ऐसा संकट आ जाए इमरजेंसी में, तब आप बताओ क्या करेंगे। मेरा खुद का गला भराया, पेट्रोल पंप वाले से बात करके डीजल भरवाया, जैसे तैसे हाथा जोड़ी करके। लेकिन इतनी मजबूरी है गोपाल कृष्ण भीनमाल में। ये नंबर दिए हुए गौ भक्तों, अगर आपका भी दिल कुछ दिल में कुछ दर्द हो जाए और माँ के लिए जो मैंने सच्ची घटना बताई, अगर कुछ दर्द आपके दिल में भी हो जाए तो इन नंबरों पर आप संपर्क ज़रूर करें। बहुत संकट में माँ का इलाज चल रहा है। ये बहुत बड़ा संकट है, क्या करें बताओ, आप ही बताओ गौ भक्तों। जब एक बीमार गौ माता के इलाज की आवश्यकता हो और जब संकट हो दवाई और पौष्टिक आहार और गाड़ी में डीजल का, तब उस गौ माता को कैसे बचाया जाए, वो कैसा समय होगा, आप भी विचार करें। जय गौ माता।